Glitter है। इस glitter को हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे अपने आईलिड के ऊपर, इसका क्या तरीक़ेकार होगा। गीले गीले आप आई ओपन करवा लेंगे तो आप इसके अंदर क्रीज लाइन आपकी पड़ जाएगी। Chunky glitter के अंदर भी बहुत ज़्यादा वैरायटी होती है, कुछ थोड़े से बारीक चंक्स होते हैं, किसी के बहुत ज़्यादा मोटे चंक्स होते हैं। मोटे glitter कैसे अप्लाई किए जाते हैं, बारीक glitter किस तरीके से अप्लाई किए जाते हैं होती है। कुछ glitters हम ग्लू के साथ अप्लाई करते हैं, कुछ सीलर के साथ ईजी टू इसलिए अप्लाई हो जाते हैं। glitter के अंदर हमें ना ही ग्लू लगाने की ज़रूरत होती है, ना ही हमें किसी सीलर की ज़रूरत होती है। ऑलरेडी इसके अंदर ग्लू सीलर जो भी है वो मौजूद होता है। हमें जस्ट अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel, this is Hina Asif. उम्मीद करती हूँ सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो जनाब आज की जो वीडियो है वो रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस आ रहे थे कि glitters के बारे में हमें कोई इन्फॉर्मेशन दी जाए, कितनी तरीके के glitters होते हैं, कौन से glitter किस तरीके से अप्लाई किए जाते हैं, मोटे glitter कैसे अप्लाई किए जाते हैं, बारीक glitter किस तरीके से अप्लाई किए जाते हैं, प्रेस glitter कैसे होते हैं, शिमर glitter कैसे होते हैं, इन सब की डिटेल है आज की वीडियो में। तो वीडियो को एंड तक देखना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है, क्योंकि आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर मेरे चैनल पे न्यू है तो सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल का आइकॉन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि न्यू आने वाली वीडियो की इन्फॉर्मेशन आप लोगों को मिलती रहे। सबसे पहले आपके साथ शेयर करूंगी ये एक आई शेडो पैलेट है, बहुत ही ज़बरदस्त है, यू कैन बी का पैलेट है। इसके अंदर तमाम हमारे पास मैट शेड भी मौजूद है, शिमर शेड भी मौजूद है, glitter भी मौजूद है। मैट शेड जो होते हैं वो अप्लाई करने के बाद कैसे होते हैं, मैट आई शेडो जो है वो अप्लाई करने के बाद बिल्कुल मैट फिनिश लुक देता है। अब इसके बाद मैं आपको शिमर शेड अप्लाई करके दिखाऊंगी अपने हैंड के ऊपर, और इसके आप पिगमेंट देखिएगा कि ये थोड़ा सा शिमर टाइप का होता है, इसके अंदर थोड़ी सी शाइन होती है। इसको जब हम अपने मेकअप के अंदर आईलिड के ऊपर अप्लाई करते हैं तो ये बहुत खूबसूरत लगता है। अब हम बात करते हैं प्रेस glitter की। यहाँ पर मैं आपके साथ एक पैलेट शेयर करने वाली हूँ जो कि मिस रोज़ का पैलेट है। बहुत ही ज़बरदस्त है ये glitter पैलेट है। इसके अंदर तमाम शेड्स मौजूद है। इसके दो फैमिली होती है, ए और बी, ठीक। तो इसको देखें मैं अप्लाई करके दिखाती हूँ। मैंने लाइट्स अपने फिंगर के अंदर लिया, उसको सिर्फ हम डैब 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 करके अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई करते हैं। बहुत चीप प्राइस में मार्केट में मिल जाता है। आई थिंक थाउजेंड तक की रेंज के अंदर ये एक पैलेट आपको मिल जाएगा जिसके अंदर तमाम शेड्स मौजूद होते हैं और बहुत ही इजी टू अप्लाई है। बस फिंगर के अंदर लीजिए लाइट से और अपने आईलिड के ऊपर डैप डैप कर दीजिए। इसके बाद हम बात करते हैं जनाब क्रिस्टीन के glitters. क्रिस्टीन के glitter तो बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर है। इसकी जो स्पार्किंग डस्ट है वो भी बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, बहुत हाई पिगमेंटेड है। यहाँ पर जो मैं आपको दिखा रही हूँ देखिए बहुत ही ज़्यादा बारीक सा इसका glitter है और बहुत ही खूबसूरत है। क्रिस्टीन के जितने भी glitter हैं बहुत एक बहुत ज़्यादा रेंज है मार्केट के अंदर क्रिस्टीन के glitters की, और इनके भी जो प्राइसेस हैं बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं है, नॉर्मल 500 तक की रेंज में हमें एक glitter मिल जाता है। तो ये भी देखें मैं इसको अप्लाई करके दिखा रही हूँ, लाइट से मैंने टैप टैप करा है, इसकी पिगमेंट कितनी ज़्यादा है। तो ये जो glitter है ये भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत glitter होते हैं, हमारी आई मेकअप के अंदर बहुत ज़्यादा हसीन लुक देते हैं। जिस वक्त glitter मौजूद है बहुत सारी रेंज है मेरे पास glitter की, इसके अंदर परफेक्ट फेस है, स्लिस ब्यूटी है, ओपेरा ब्रांड है, कलर ऑफ जेटी है और ए आर कॉस्मेटिक्स है। इसके अलावा गैलेक्सी के glitters मेरे पास मौजूद हैं, क्रिस्टीन के glitters मेरे पास मौजूद हैं। तो यहाँ पे जो glitter मैं आपको दिखा रही हूँ ये है परफेक्ट फेस का, और ये बहुत खूबसूरत इफेक्ट देता है जब आप इसको अपने आई के ऊपर लगाते हैं। और इसको भी लगाने का तरीका मैं आपको बताऊँगी कि जो बारीक glitter होते हैं इनको हम किस तरीके से यूज़ करते हैं।
इसके बाद बात करते हैं हम मोटे glitters की, जो कि Chunky glitter कहलाते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास जो Chunky glitter मौजूद है इस वक्त वो है कलर ऑफ जटी का। इसको मैं आपको खोल के दिखाती हूँ कि किस तरीके के होते हैं। इनके देखिए इतने मोटे मोटे से चंक्स होते हैं और इन Chunky glitter के अंदर भी बहुत ज़्यादा वैरायटी होती है। कुछ थोड़े से बारीक चंक्स होते हैं, किसी के बहुत ज़्यादा मोटे चंक्स होते हैं। इनको अप्लाई करने के लिए मार्केट में मुख्तलिफ़ किस्म के सीलर्स मौजूद होते हैं जिनके साथ ये अप्लाई किए जाते हैं और इनके साथ ग्लू भी मौजूद होती है। कुछ glitters हम ग्लू के साथ अप्लाई करते हैं, कुछ सीलर के साथ ईजी टू इसलिए अप्लाई हो जाते हैं। तो मैं आपको यूज़ करके बताऊंगी कि कौन से glitter किसके साथ यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पर मैं आपको सीलर के साथ अप्लाई करके दिखा रही हूँ ये Chunky glitter. एक ड्रॉप हम सीलर लेंगे और इसको अपने आईलिड के ऊपर हम अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। अप्लाई करने के बाद इसको हम थर्टी सेकंड का स्टे देते हैं ताकि हमारा जो सीलर है वो थोड़ा सा सेमी ड्राई हो जाए। जब आपका सीलर थोड़ा सा सेमी ड्राई हो जाए तो उसके बाद फिर आप अपने glitter को लीजिए और हमेशा glitter जो है फिंगर की मदद से लगाइए, ब्रश से ज़्यादा अच्छे फिंगर से लगते हैं। और देखिए मैंने यहाँ पे इसको लाइट सा टैप टैप किया है और ये अच्छे से हमारे सीलर के साथ फिक्स हो गया है बिल्कुल। और इसके आप पिगमेंट देखें कितने खूबसूरत लगते हैं। जब ये आईलिड के ऊपर लगाते हैं ना हम तो बहुत ज़्यादा हसीन लगते हैं। Chunky glitters को भी लगाने की टेक्निक्स होती हैं। मार्केट के अंदर हर तरीके के Chunky glitters मौजूद हैं, बहुत ज़्यादा मोटे भी हैं और बहुत ज़्यादा बारीक भी हैं। अब मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ दोबारा से एक press glitter जो कि ओपेरा ब्रांड का है। press glitter के अंदर हमें ना ही ग्लू लगाने की ज़रूरत होती है, ना ही हमें किसी सीलर की ज़रूरत होती है। ऑलरेडी इसके अंदर ग्लू सीलर जो भी है वो मौजूद होता है। हमें जस्ट अपने फिंगर के ऊपर लेना होता है और हम अपने आई मेकअप के ऊपर इसको लाइट सा बस जस्ट टैप टैप करेंगे और हमारे आई मेकअप का लुक सुपर डुपर हो जाना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको लाइट सा अपने फिंगर के ऊपर लिया और मैंने अपने हैंड के ऊपर अप्लाई करके दिखाया है तो कितना ज़्यादा ये ब्लिंक कर रहा है। छोटी सी ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूंगी कि जब भी आप press glitter लगाएं तो सबसे पहले आप जिस कलर का glitter लगा रहे हैं वैसा शिमर आई शेडो लीजिए, अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई कीजिए पहले और फिर उसके बाद press glitter आप लेके उसके ऊपर डैप डैप करके लगा लें। अभी यही glitter मैंने आपको खाली अपनी स्किन के ऊपर लगा के दिखाया था हैंड के ऊपर, तो इसका कैसा रिजल्ट आ रहा था। और अब ये मैं आपको शिमर आई शेडो अप्लाई करने के बाद इसके ऊपर लगा के दिखाऊंगी तो आप इसके अंदर डिफरेंस देखिएगा कि एक ही glitter दो तरीके के हमें रिजल्ट दे रहे हैं। तो ये फ़र्क होता है डायरेक्ट अप्लाई करने का और शिमर आई शेडो के साथ अप्लाई करने का। अब मैं जो glitter आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये Chunky glitter और ये मोटा वाला glitter है। इससे पहले जो मैंने glitter दिखाया था वो थोड़ा सा नॉर्मल साइज़ का था, ये बिग साइज़ का, इसके अंदर मोटे मोटे गोल गोल से जो है वो पार्टिकल्स डले हुए हैं। glitter के अंदर आपको स्टार्स में भी मिल जाएंगे, हर्ट के अंदर भी मिल जाएंगे, बहुत सारी एक रेंज है Chunky glitter की। ये जो मोटा वाला glitter है ना, ये कभी भी सीलर के साथ यूज़ नहीं होता। ऐसे glitter कभी सीलर के साथ यूज़ नहीं की जाते। इनको यूज़ करने के लिए हमेशा हम ग्लू यूज़ करते हैं। और ये मोटा वाला glitter मैं आपको ग्लू के साथ यूज़ करके दिखाती हूँ। यहाँ पे जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो है ओपेरा ब्रांड का, बहुत ही ज़बरदस्त सा ये फिक्सर है। यहाँ पे मैंने लाइट सा लिया है अपने हैंड के ऊपर, मैंने इसको अप्लाई किया है।
इसके बाद मैं मोटे वाला Chunky glitter लूँगी अपने फिंगर के साथ और फिर इसी ग्लू के ऊपर मैं इसको टैप टैप करके अप्लाई करूँगी। तो आप देखें कि ये इसका भी कितना हसीन रिजल्ट है। एक बात हमेशा याद रखिएगा कि Chunky glitter कभी भी छोटी आईलिड के ऊपर आपको बिल्कुल भी नहीं लगाना है, क्योंकि इसके पार्टिकल इतने मोटे मोटे होते हैं, जब हम छोटी आईलिड के ऊपर लगाते हैं तो यह क्रीज डाल देंगे और बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं लगेंगे। हाँ, अगर आपकी आइज़ बड़ी है, स्पेस है आपकी आइज़ के ऊपर, फिर आप Chunky glitter अपने आई मेकअप के अंदर यूज़ करें तो बहुत ही ज़्यादा सुपर डुपर आपका आई मेकअप लगेगा। छोटी आइज़ पे आपको बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। I hope आप लोगों को डिफरेंस पता चल गया होगा कि मोटे glitters कैसे होते हैं, Chunky glitter कैसे होते हैं और बारीक glitter कैसे होते हैं, कौन सा glitter हमें कौन से आई पे यूज़ करना चाहिए, कौन से आई पे यूज़ नहीं करना चाहिए। तो यहाँ पर आपने Chunky glitters थोड़ा सा बारीक वाला भी और थोड़ा सा मोटा वाला भी देख लिया कि मैंने किस तरीके से इसको यूज़ किया है। अब हम बात करेंगे स्पार्कलिंग डस्ट की। स्पार्कलिंग डस्ट हम किस तरीके से लगाते हैं? आप अपने ब्रश के अंदर जो सेटिंग स्प्रे होता है मेकअप फिक्सर, वो अपने ब्रश के ऊपर लाइट सा करें। उसके बाद आप स्पार्कलिंग डस्ट को लेकर अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई करें या अपनी ब्रो बोन के नीचे अप्लाई करें तो आप यकीन करें बहुत खूबसूरत लगता है। इसको यूज़ करने का यही तरीका होता है जिससे बहुत अच्छे हमें रिजल्ट मिलते हैं। अब जो glitter मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो ओपेरा ब्रांड का, और ये जो glitter है ना ही बहुत ज़्यादा बारीक है और ना ही बहुत ज़्यादा मोटा है, ये नॉर्मल glitter है। इस glitter को हम किस तरीके से अप्लाई करेंगे अपने आईलिड के ऊपर, इसका क्या तरीक़ेकार होगा, तो चलें वो मैं आपको शेयर करती हूँ। ये जो नॉर्मल glitters होते हैं ये सीलर के साथ अप्लाई किए जाते हैं, बहुत ही अच्छे से अप्लाई हो जाते हैं सीलर के साथ। इसके साथ हमें ग्लू यूज़ करने की ज़रूरत नहीं होती है। सीलर को आप बिल्कुल लाइट से लीजिए और इसको अच्छे से आप अपने आईलिड के ऊपर अप्लाई कीजिए। अप्लाई करने के बाद थर्टी सेकंड का स्टे दीजिए, जो तरीक़ेकार होता है सीलर को यूज़ करने का। और उसके बाद आप ये वाले जो glitter होते हैं जो कि नॉर्मल होते हैं ना, बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं ना बहुत ज़्यादा बारीक होते हैं। फिर इसके बाद सीलर लगाने के बाद आप अपने फिंगर के अंदर लेकर और अपने आईलिड के ऊपर इसको डैप डैप करके लगा लें। अब यकीन करें बहुत हसीन लगते हैं ये वाले glitters भी। और इनको लगाने का भी ये बहुत ही सिंपल सा इजी सा तरीका है। यहाँ पर मैंने अपने हैंड के ऊपर अप्लाई करके दिखाया है, देखें मैंने सीलर के साथ लगाया है, जितना भी मैंने अपने हाथ को मूव किया ये बिल्कुल भी झड़े नहीं है, उतरे नहीं। इसके बाद मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी लिक्विड glitter कि लिक्विड glitter कैसे होते हैं और ये किस तरीके से यूज़ किए जाते हैं और किस किस काम के लिए यूज़ किए जाते हैं। यहाँ पे जो मैं लिक्विड glitter आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ ये है किस ब्यूटी के, बहुत ही खूबसूरत लिक्विड glitter है, बहुत चीप प्राइस में मार्केट में मिल जाता है। I think twelve hundred या फोर्टीन हंड्रेड तक की रेंज में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर इसको हम किस तरीके से अप्लाई करते हैं, ये बिल्कुल लाइनर की तरह इसका ब्रश होता है। और अगर आप लोग glitter लाइनर लगाना चाहें तो ये बेस्ट एंड बेस्ट है, इसको ज़रूर परचेज़ कीजिए क्योंकि आजकल glitter लाइनर जो टीनेजर्स लड़कियां हैं बहुत शौक से लगाती हैं। तो बहुत ज़्यादा रेंज है, हर कलर आपको इसमें मिल जाएगा मार्केट में और ये बहुत ज़्यादा ईजी टू अप्लाई होता है। इसको आप आईलाइनर की जगह भी यूज़ कर सकते हैं, अपने लोअर लैश लाइन के साथ भी यूज़ कर सकते हैं। और जब लाइनर का हम आउटर बनाते हैं तो आप उसके आउटर के साथ भी इसको लगाएं तो बहुत खूबसूरत हमारा I look लगता है। तो I hope liquid glitter का भी यूज़ आपकी समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद मैं दो दूसरा लिक्विड glitter शेयर करने वाली हूँ, वो है hengfang के लिक्विड glitter.
ये लिक्विड भी भाई सुपर डुपर glitter है, मेरे मोस्ट फेवरेट glitters हैं। मार्केट में बहुत ही इजी आपको मिल जाते हैं और इसके अंदर भी दो फैमिली होती हैं, ए और बी। तो यहाँ पर ए और बी दोनों मेरे पास मौजूद हैं और इनके अंदर जो शेड्स हैं वो भी बहुत खूबसूरत हैं। ये इजी टू अप्लाई होते हैं। अप्लाई मेकअप आप कीजिए और सिंपल आईलिड के ऊपर आप इसको अप्लाई कर दीजिए, लाइनर लगा लीजिए, लैशेस लगा लीजिए, आपका जो आई लुक है वो सुपर डुपर हसीन हो जाना है। आपने इसका स्वैच करके मैंने दिखाया आपको, तो आप इसकी भी पिगमेंट देख सकते हैं। इसको लगाने का तरीका ये है कि जब भी आप इसको अप्लाई करें, अपने लगाएं या क्लाइंट के लगाएं, तो आईलिड बिल्कुल भी ओपन ना करवाएं जब तक ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए। अगर ये गीले गीले आप आई ओपन करवा लेंगे तो आप इसके अंदर क्रीज लाइन आपकी पड़ जाएगी और जो कि आपके मेकअप को खूबसूरत होने के बजाय बहुत ही ज़्यादा बुरा कर देगी। तो जब तक ये लिक्विड glitters बिल्कुल ड्राई ना हो जाए तो आपको आई बिल्कुल नहीं खुलनी है। तो ये थी मेरी छोटी सी वीडियो ऑल टाइप्स ऑफ glitter के कौन कौन से glitters होते हैं, कितने टाइप्स के होते हैं, उनको किस तरीके से यूज़ किया जाता है। आई होप मेरी आज की वीडियो आप लोग को पसंद आई होगी। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।